तो बीजेपी का यह शानदार पोस्टर याद होगा आपको, फर्क बिल्कुल साफ है 2017 से पहले और 2017 के बाद। दंगाइयों का खौफ अब मांग रहे माफी। 2017 में जो दंगाई दिखाए गए और 2017 के बाद माफी मांगते हुए दिखाए गए, इन दोनों चेहरों में किसी खास धर्म का जिक्र आप साफ महसूस कर रहे होंगे। जी नमस्कार, आज की कैराना की सियासत का यही अध्याय शुरू होता है यहीं से, जिसकी तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूं। तस्वीरें तो और भी दिखाऊंगा मैं आपको और कुछ ट्वीट्स का भी जिक्र करूंगा, लेकिन सवाल ये कि चुनाव आया तो क्या कैराना याद आया? जी हां, अमित शाह का चुनावी पिच पर ध्रुवीकरण का वो दाव जिसको लेकर आज सियासत में कई सवाल खड़े हो रहे हैं। सवाल सबसे बड़ा ये कि अमित शाह ने, जो कि बीजेपी के रणनीतिकार हैं, बीजेपी के चाणक्य हैं, उन्होंने कैराना को ही uttar pradesh की सियासत में क्यों चुना? क्यों आखिरकार कैराना के जरिए ही वो uttar pradesh की सियासत को साधने की कोशिश कर रहे हैं? इस मसले को समझने से पहले तभी मैंने इस तस्वीरों का जिक्र आपसे किया था, जिसमें बीजेपी के बड़े-बड़े पोस्टर और पोस्टर में एक खास धर्म विशेष या फिर एक धर्म जिसका जिक्र मैं कर रहा हूं, मुस्लिम, मुस्लिम चेहरों के जरिए यह जतलाने की कोशिश कि दंगाई आज सलाखों के पीछे हैं, माफी मांग रहे हैं। तो ध्रुवीकरण की पिच क्या अमित शाह तैयार कर रहे हैं? याद होगा आपको अमित शाह के वो बयान जिसके जरिए कई बार सियासत को सुलगाया गया। कश्मीर कैराना बन रहा है, ये बीजेपी नेताओं के बयान। याद कीजिए वो बयान जिसमें अमित शाह कहते हैं कि बटन इतनी जोर से दबाओ कि करंट शाहीन बाग तक जाए। सोचिए, अगर किसी देश का गृह मंत्री यह बात कहे कि करंट शाहीन बाग तक जाए तो इसका मतलब क्या है? जब खुद बीजेपी के नेता यह कहें कि कैराना याद आता है, कैराना का पलायन याद आता है, तो खून खौल जाता है। इसके मतलब और मायने क्या है? अपमान का बदला लिया जाएगा, यह बात तो खुद अमित शाह कह चुके हैं। तो क्या ध्रुवीकरण की सियासत की पिच पर अमित शाह बल्लेबाजी करने के लिए तैयार हो चुके हैं और उन्होंने इस पिच को तैयार किया है कैराना की रणभूमि से? कैराना ही क्यों, पलायन से जुड़ा हुआ मसला नहीं है। मसला तो यहां पर उन चेहरों का भी है जिन पर दंगा फैलाने के आरोप तक लगे। वो बीजेपी के विधायक भी बन गए और मंत्री भी बन गए।
और ऐसे में ध्रुवीकरण की सियासत में अमित शाह ने अब खुद कमान संभाल ली है, और वैसे भी उनसे बेहतर ध्रुवीकरण की सियासत और कौन कर सकता है। यह तुष्टिकरण की सियासत का एक नमूना और भी आपको दिखाता हूं। ना सिर्फ अमित शाह बल्कि कुछ चेहरे और हैं जो अपने ट्वीट्स के जरिए और अपने बयानों के जरिए संकेत देते हैं कि आखिरकार uttar pradesh की सियासत में कैराना क्यों आ जाता है। अब देखिए क्या कहते हैं डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य। इनकी कुछ और तस्वीरें विरोध की दिखाऊंगा मैं आपको। कहते हैं कि बीजेपी ने लुंगी और जालीदार टोपी वालों से निजात दिलाई है, अब किसी के जमीन पर कब्जा नहीं होता, अपहरण नहीं होता। तो आप किनका जिक्र कर रहे हैं, किनको कह रहे हैं कि लुंगी और जालीदार टोपी? क्या संकेत ये साफ नहीं है कि आखिरकार बीजेपी तुष्टिकरण की सियासत कर रही है? एक और नमूना जिसका जिक्र मैं आपको दिखाता हूं कि आखिरकार बीजेपी ऐसा क्यों कर रही है और इसके पीछे की वजह क्या है। अब देखिए, ट्वीट्स पर छाई कुछ खबरों का भी मैं जिक्र कर लेता हूं जो मीडिया में एक लहर चल रही है। एक ट्वीट मैं आपको दिखा रहा हूं, सूर्य प्रताप सिंह है, ये रिटायर्ड आईएएस हैं और ट्विटर पर अक्सर सक्रिय रहते हैं। इन्होंने एक तस्वीर पोस्ट की है जिसमें बताया है इन्होंने ट्वीट करते हुए कि मीडिया में चल रही लहर से उलट पश्चिमी uttar pradesh की सच्चाई समझिए। गन्ना मंत्री सुरेश राणा समाजवादी पार्टी के नेता शेर सिंह राणा को मनाने के लिए उनके घर पर गए थे और उन्हें बेरंग लौटना पड़ा। बीजेपी विधायक तो छोड़िए, मंत्रीगण भी दर दर भटक रहे हैं, उन्हें जनता के गुस्से का सामना करना पड़ रहा है। ये तस्वीरें सुरेश राणा की हैं जो खुद कैराना की सियासत को जानते हैं, समझते हैं, या यूं कहें कि किराना की पिच पर खेलने वाले वो पुराने खिलाड़ी हैं। अब ऐसी एक और खबर ट्वीट होती है और उस ट्वीट में दिखाया जाता है कि अपनी ही विधानसभा सिराथू में केशव प्रसाद मौर्य का स्वागत हुआ कुछ ऐसे अंदाज में। जब डिप्टी सीएम लोकप्रियता के यह आलम है तो विधायकों की स्थिति क्या होगी। उनके विरोध की तस्वीरों का जिक्र यहां पर किया गया है और वो विरोध की तस्वीरें भी मैं आपको दिखा रहा हूं, जहां वो अपने विधानसभा क्षेत्र में जाते हैं और उनका विरोध होता है डिप्टी सीएम का। तो ऐसे में सवाल यह कि uttar pradesh में पश्चिमी uttar pradesh और कैराना महत्वपूर्ण, क्योंकि चुनाव आया कैराना याद आया, और तुष्टिकरण की सियासत के लिहाज से यह समझिए कि uttar pradesh के 2017 के चुनाव और लगभग 136 सीटें और 136 सीटों में बीजेपी के खाते में 109 सीटें आती हैं और साथ ही समाजवादी पार्टी के खाते में जाती हैं 21 सीटें, यानी कि 80 का स्ट्राइक रेट बीजेपी का। तभी तो कैराना महत्वपूर्ण हो जाता है अमित शाह के लिए, जब वो खुद कमान संभाल लेते हैं कि तुष्टिकरण के सहारे ही अब बीजेपी की नैया पार लगाई जाएगी। जब खुद 2 महीने पहले योगी कैराना जाते हैं और खुद वो इस तरह का एक बयान देते हैं, तो कैराना सियासत के केंद्र में क्यों है वो आप समझ गए होंगे।
ये बीजेपी के लिए जरूरी भी है और मजबूरी भी है। कैराना चुनाव आया तो कैराना याद आया। तो ये थी राजनीतिक गणित जो पर्दे के पीछे की सियासत है। और अमित शाह ने खुद कमान संभाल ली है और शामली के साथ कैराना में उनकी मौजूदगी और मौजूदगी की तस्वीरें इसी बात का संकेत भी दे रही है। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।